जय हिंद साथियों, नमस्कार। एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है ट्रिपल सी के इस लक्ष्य बैच में। दोस्तों, ट्रिपल सी लक्ष्य बैच की आज दूसरी क्लास है, जहां पर ट्रिपल सी एग्जाम के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हम आपके साथ डिस्कस करने वाले हैं। साथ ही साथ ट्रिपल सी एग्जाम के लिए Abhay Excel Computer ने आप सभी के लिए लॉन्च किया है ट्रिपल सी का फ्री क्रैश कोर्स। तो जिनका भी ट्रिपल सी का एग्जाम नवंबर, दिसंबर या आगे के मंथ में है, वो ट्रिपल सी के फ्री क्रैश कोर्स को आज ही ज्वाइन कर लें। ज्वाइन करने के लिए आप विजिट कीजिए www.abhayexcel.com। यहां पर सामने ही आपको मिल जाएगा कोर्सेज का ऑप्शन। यहां पर कोर्सेज पर क्लिक करके आप कोर्स में एनरोल कर सकते हैं। इस फ्री क्रैश कोर्स में आपको मिलेगा free premium classes, Q A sessions, means question पूछिए आंसर लीजिए। अगर किसी भी टॉपिक से संबंधित कोई क्वेश्चन है तो फटाफट यहीं पर आप क्वेश्चन पूछ सकते हैं और आंसर प्राप्त कर सकते हैं। साथ ही साथ ट्रिपल सी का free mock test, libre office का पूरा थ्योरेटिकल पार्ट, जहां पर सभी मेनूज को एक्सप्लेन करके मैंने समझाया है, chapter wise mock test, triple C का मॉडल पेपर और जो रेगुलर क्लासेस है सेवन थर्टी पी एम वो तो आपको मिलेंगी ही मिलेंगी। तो फटाफट ज्वाइन कर लीजिए क्योंकि सीटें सीमित हैं, फटाफट देर मत करिए। मॉक टेस्ट के लिए यहां पर आप क्लिक कर देंगे तो यहां पर आपके सामने मॉक टेस्ट ओपन हो जाएगा। ट्रिपल सी एग्जाम में कैसे प्रश्न आते हैं यहां पर मॉक टेस्ट देकर आप देख सकते हैं और आपको अभी और कितनी तैयारी की जरूरत है यह भी आप यहां से चेक कर सकते हैं। साथ ही साथ ट्रिपल सी एग्जाम में हमारी महामैराथन क्लास से काफी सारे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, इसीलिए एग्जाम से पहले आप सभी Abhay Excel Computer की 1100 प्रश्नों की महामैराथन क्लास को जरूर देख लीजिएगा। साथ ही साथ एग्जाम में libre office की काफी सारे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, इसीलिए libre office की भी महामैराथन क्लास हमने कराई है, उसे भी आप देख लीजिएगा। जिन्हें भी ई बुक्स की आवश्यकता है वीडियो के नीचे लिंक दी गई है, वहां से आप उसे डाउनलोड कर सकते हैं। इसके अलावा यहां पर आप स्टडी मटेरियल पर क्लिक करके ई बुक को डाउनलोड कर सकते हैं, जहां पर 2000 क्वेश्चंस की ई बुक, 1000 क्वेश्चंस की ई बुक और libre office की ई बुक दी गई है। आप डाउनलोड कर लीजिए, अपनी तैयारी को बेहतर बनाइए और ट्रिपल सी का जो हमारा लक्ष्य है ट्रिपल सी एग्जाम में टॉप करना, उसको कंप्लीट करिए। तो चलिए टाइम वेस्ट ना करते हुए शुरू करते हैं आज की ये क्लास, क्योंकि सीधी बात नो बकवास, यही है Abhay Excel की class. Let's begin in this topic. पहला क्वेश्चन है, कौन सा कमांड वीआई संपादक में सभी संक्षिप्त रूपों को दिखाता है? वीआई एडिटर क्या होता है पहले आपको यह पता होना चाहिए। इन सभी प्रश्नों को हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में मैंने लिखा है ताकि किसी भी स्टूडेंट को कोई भी दिक्कत ना हो। और इन सभी क्वेश्चंस को आप मॉक टेस्ट के रूप में लेते रहिए और कमेंट बॉक्स में आंसर्स देते रहिए। वीडियो के लास्ट में आप जरूर बताइएगा कि आपके कितने क्वेश्चन सही हुए हैं। तो यहां पर इसका राइट आंसर हो जाएगा option first A B. Capital और स्मॉल दोनों का ध्यान आपको रखना है, क्योंकि जब वीआई एडिटर में कोई कमांड कैपिटल लेटर में लिखी जाती है तो कभी उसका कार्य चेंज हो जाता है और स्मॉल में इसका कार्य दूसरा हो जाता है। वीआई एडिटर होता क्या है, वीआई का फुल फॉर्म क्या है, यह भी आपको पता होना चाहिए। तो वीआई का फुल फॉर्म होता है विजुअल एडिटर। क्या होता है, नोट कर लीजिएगा, विजुअल एडिटर होता है। साथ ही साथ वीआई का उपयोग हम कहां करते हैं, तो जैसे आप सभी लोग नॉर्मली नोटपैड का, नोटपैड प्लस प्लस का, सबलाइम टेक्स्ट एडिटर का उपयोग करते हैं, वैसे ही वीआई एडिटर एक screen oriented text editor program है जिसका उपयोग मुख्यतः यूनिक्स ऑपरेटिंग सिस्टम में किया जाता है। साथ ही साथ लाइनक्स ऑपरेटिंग सिस्टम में भी वीआई एडिटर का उपयोग किया जाता है, ठीक है ना। तो यहां पर राइट आंसर आप नोट कर लीजिएगा ए बी। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। पैकमैन का आविष्कार किया गया था। Pacman was invented in, means Pacman का आविष्कार कब किया गया था? 1987, 1980, 1985 या 1990? बताइए क्या होगा इसका राइट आंसर। पैकमैन क्या है यह जानना भी आपके लिए जरूरी है, क्योंकि एग्जाम में क्वेश्चन भी पूछा जाता है कि पैकमैन क्या है, पैकमैन किसके द्वारा डिजाइन किया गया, पैकमैन के डेवलपर कौन है। तो पैकमैन क्या है, आपका एक जापानीज वीडियो गेम है। क्या है, आपका एक जापानी वीडियो गेम है और इसका राइट आंसर होगा यहां पर ऑप्शन सेकेंड 1980। पैकमैन के डेवलपर में सबसे जो मेन नाम है वो आता है नैमको का, ठीक है। इन्होंने और भी इनके साथी थे, सबने मिलकर इसको डेवलप किया था। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। क्या हम libre office इम्प्रेस में टेम्पलेट्स स्लाइड हटा सकते हैं? जब आप libre office इम्प्रेस को ओपन करते हो तो वहां पर आपको टेम्पलेट मिलता है। आप चाहें तो उन टेम्पलेट का उपयोग कर सकते हैं, अगर आप नहीं चाहते हैं तो आप बिना टेम्पलेट के भी अपनी स्लाइड्स को क्रिएट कर सकते हैं। यहां पर देखिए आप सभी के सामने libre office इम्प्रेस ओपन हो रहा है। इम्प्रेस क्या है, आपका प्रेजेंटेशन का एक प्रोग्राम है। जैसे आप एमएस ऑफिस में उपयोग करते थे पावर पॉइंट का, वैसे यहां पर इम्प्रेस है। यहां पर देखिए सबसे पहले आपको मिल गया सिलेक्ट अ टेम्पलेट। अगर आप इसमें से कोई टेम्पलेट सेलेक्ट करना चाहते हैं, टेम्पलेट क्या होते हैं, अपने कस्टम पेज होते हैं, ठीक है, मींस पहले से बने बनाए पेज होते हैं, उन्हें ही हम टेम्पलेट्स के नाम से जानते हैं।
तो अगर आपको यहां से कोई फॉर्मेट चाहिए तो आप यहां पर क्लिक करके उस फॉर्मेट को इंसर्ट कर सकते हो, स्लाइड का फॉर्मेट वैसे ही हो जाएगा। अगर आप नहीं चाहते हैं तो डायरेक्टली आप फाइल पे जाके न्यू पे क्लिक करके या फिर वहीं पर आप क्लोज कर देते हो उसको, तो भी आपको बिना टेम्पलेट के प्रेजेंटेशन मिल जाता है, ठीक है ना। जैसे यहां पर इसे क्लोज करना है, क्लोज पे क्लिक कर दिया, देखिए बिना टेम्पलेट के स्लाइड हमारी हो गई, ठीक है ना। तो यहां पर यह पूछा गया है कि क्या हम libre office इंप्रेस से टेम्पलेट स्टाइल हटा सकते हैं, तो बिल्कुल सही है, ऑप्शन फर्स्ट इज राइट। अब नेक्स्ट, एसबीआई द्वारा ऑनलाइन पेमेंट करने के लिए कौन सा ऐप जारी किया गया है? Which app has been released by SBI for making online payment? SBI Pay, YONO, SBI Online या फिर इनमें से कोई नहीं। एसबीआई का फुल फॉर्म भी ट्रिपल सी एग्जाम में पूछता है, सिंपल सा है, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया। अब ये क्वेश्चन एग्जाम में पूछ लेता है कि एक क्षेत्र की सबसे बड़ी बैंक कौन सी है या किस बैंक की शाखाएं सर्वाधिक हैं, ऐसा क्वेश्चन भी ट्रिपल सी एग्जाम में काफी पूछता है। तो एसबीआई की शाखाएं काफी ज्यादा हैं और सबसे बड़ा क्षेत्रीय बैंक के अंतर्गत भी आपका एसबीआई आता है। और एसबीआई ने ऑनलाइन पेमेंट करने के लिए लॉन्च किया आपका योनो एसबीआई, है ना। और आप एड्स भी वहां पर सुन पाते हैं, तो योनो है तो क्यों नो है, है ना। अब next, I I N number means I N N का फुल फॉर्म क्या होता है? यहां पर थोड़ी सी मिस्टेक है, यहां पर आई I N होगा। बताइए, issue identification number, issuer identification number, issuer identify number या इश्यूअर आइडेंटिटी नंबर, बताइए क्या होगा इसका राइट आंसर? तो यहां पर इसका राइट आंसर हो जाएगा option second, issuer identification number. अब नेक्स्ट, क्या libre office राइटर के टाइटल बार में दस्तावेज के शीर्षक में फाइल एक्सटेंशन शामिल होता है, ट्रू या फॉल्स? बताइए क्या होगा इसका राइट आंसर। तो यहां पर देखिए आपके सामने libre office राइटर ओपन है, यहां पर जूम कर लेते हैं, जूम करके आपको दिखाते हैं। यहां पर जाइए तो देखिए ये आपका टाइटल बार है जहां पर लिखा हुआ है untitled to dash LibreOffice Writer, means आपने libre office राइटर ओपन किया है, ये यहां पर लिखा है, लेकिन फाइल का एक्सटेंशन यहां पर इंक्लूड नहीं है, सिर्फ और सिर्फ फाइल का नाम यहां पर होता है। फाइल नेम अगर आपने अभी नहीं दिया है तो वहां पर अनटाइटल्ड वन, अगर दूसरी फाइल है तो टू, तीसरी फाइल है तो थ्री, ऐसे यहां पर आपका लिखा रहेगा। तो यहां पर इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन बी फॉल्स, क्योंकि वहां पर एक्सटेंशन नहीं होता है। अब नेक्स्ट, किस प्रोटोकॉल को कनेक्शन ओरिएंटेड प्रोटोकॉल कहा जाता है? बताइए कौन सा ऐसा प्रोटोकॉल है जिसको कनेक्शन ओरिएंटेड प्रोटोकॉल कहते हैं? टीसीपी आईपी, एचटीटीपी, एफटीपी या फिर यूजनेट।
तो यहां पर इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन फर्स्ट, टीसीपी आईपी को कनेक्शन ओरिएंटेड प्रोटोकॉल कहा जाता है। अब ट्रिपल सी एग्जाम में इससे संबंधित एक प्रश्न यह पूछा जाता है कि इंटरनेट का स्टैंडर्ड प्रोटोकॉल कौन सा है, तो इंटरनेट का स्टैंडर्ड प्रोटोकॉल टीसीपी आईपी को ही कहा जाता है या इंटरनेट का मूलभूत प्रोटोकॉल टीसीपी आईपी को कहा जाता है। ट्रिपल सी एग्जाम में इससे संबंधित एक क्वेश्चन यह पूछा जाता है कि टीसीपी आईपी का फुल फॉर्म क्या है, तो टीसीपी आईपी का फुल फॉर्म होता है ट्रांसमिशन कंट्रोल प्रोटोकॉल। क्या होता है? Transmission control protocol. और आईपी का फुल फॉर्म भी ट्रिपल सी एग्जाम में काफी पूछता है कभी-कभी, तो इसका फुल फॉर्म होता है इंटरनेट प्रोटोकॉल। दोनों को याद रखिएगा। एचटीटीपी का आप जानते ही हैं, हाइपर टेक्स्ट ट्रांसफर प्रोटोकॉल, और एफटीपी का फुल फॉर्म होता है फाइल ट्रांसफर प्रोटोकॉल। क्या होता है? File transfer protocol. अब नेक्स्ट, फेसबुक में एक यूजर सिर्फ एक ही पेज का एडमिन हो सकता है। बताइए, क्या फेसबुक में अगर कोई पेज आपने बनाया है, जैसे आपका अपना फेसबुक पेज है Abhay Excel Computer, आप यहां पर इसको फॉलो कर लीजिएगा, तो फेसबुक पेज में एक ही एडमिन हो सकता है, बिल्कुल गलत है। एग्जाम में एक क्वेश्चन कभी-कभी ये पूछता है कि क्या फेसबुक पेज में मल्टी एडमिन हो सकते हैं, तो जी हां, बिल्कुल सही है। मल्टी एडमिन का मतलब होता है एक से अधिक एडमिन, ठीक है ना। एक व्यक्ति कई पेजों का एडमिन हो सकता है और एक पेज में कई एडमिन हो सकते हैं, दोनों बातें सही हैं। अब next, PNG stand for, PNG का फुल फॉर्म क्या है बताइए। Portable network graphics, portable new graphics, portable network graphical, या फिर इनमें से कोई नहीं। पीएनजी है क्या? तो इमेज का एक प्रारूप है। कभी-कभी ट्रिपल सी एग्जाम में यह क्वेश्चन पूछ लेता है कि निम्न में से इमेज का सही प्रारूप कौन सा है, तो आप देखते हैं जेपीजी, जेपीईजी, है ना, बीएमपी, पीएनजी, ये सभी क्या हैं, इमेज के ही प्रारूप हैं। नोट कर लीजिएगा, चाहे वो जेपीजी हो, चाहे जेपीईजी हो, चाहे वो बीएमपी हो, या जीआईएफ है या पीएनजी है, ये सभी क्या हैं, इमेज के ही प्रारूप हैं, ठीक है ना, याद रखिएगा। और यहां पर इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, पोर्टेबल नेटवर्क ग्राफिक्स, ठीक है, याद रखिएगा। अब नेक्स्ट, क्या हम डिस्प्ले सेटिंग से टेक्स्ट साइज बदल सकते हैं? Can we change the text size from display setting, true या फॉल्स? बताइए क्या होगा इसका राइट आंसर। तो बिल्कुल सही बात है, डिस्प्ले सेटिंग से हम टेक्स्ट के साइज को बदल सकते हैं। Option first is right. अब नेक्स्ट, सर्वर मींस कौन सा सर्वर नेटवर्क के लिए फाइलों को स्टोर करता है और इन्हें मैनेज करने का काम करता है, बताइए क्या होगा इसका राइट आंसर।
तो यहां पर इसका राइट आंसर हो जाएगा option fourth, file server. File server क्या करता है? नेटवर्क के लिए फाइलों को स्टोर करता है, उन्हें व्यवस्थित करने का काम करता है, कैसे कहां पर किसका उपयोग करना है, इन सभी चीजों का ध्यान रखता है फाइल सर्वर। अब नेक्स्ट, राइटर की एक्सटेंशन डॉट ओडीएस होती है। बताइए क्या libre office राइटर की एक्सटेंशन डॉट ओडीएस है? सिंपल सा क्वेश्चन है। एक चीज आपको एग्जाम में ध्यान रखना ही है कि कभी-कभी ट्रिपल सी में फॉल्स फर्स्ट में हो जाता है और ट्रू को बी में रख दिया जाता है। अक्सर आपको ट्रू फर्स्ट में और फॉल्स बी वाले मिलता है, इसीलिए आपको ध्यान रखना है। तो यहां पर इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन फर्स्ट फॉल्स, क्योंकि राइटर का एक्सटेंशन क्या होता है? तो राइटर का एक्सटेंशन डॉट ओडीटी होता है। क्या होता है? डॉट ओडीटी। कैल्क का होता है डॉट ओडीएस और इंप्रेस का होता है डॉट ओडीपी। तीनों को आप याद रखिएगा। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, जिप फाइल का अर्थ क्या है? What is the meaning of ZIP अर्थात zip file? Deleted file, compressed file या फ्रेगमेंटेड फाइल्स या सेफ फाइल्स, बताइए क्या होगा इसका राइट आंसर? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option B, compressed file. Compressed file क्या होती हैं? जब किसी फाइल का आकार काफी अधिक होता है और उसे आप छोटे आकार में परिवर्तित करना चाहते हैं तो उसके लिए आप अपनी फाइल को कंप्रेस कर सकते हैं। इसके माध्यम से बड़े आकार की जो फाइल है वो आपकी कम आकार में हो जाती है। बाद में उसे आप अलग-अलग प्रारूप में ओपन कर सकते हैं और अपनी फाइल को प्राप्त कर सकते हैं। अब नेक्स्ट, 200.156.27.8 मीन्स अगर ऐसा लिखा हुआ है तो यह किसका उदाहरण है? डोमेन नेम का, मोबाइल नंबर का, आईपी एड्रेस का या फिर इनमें से कोई नहीं। तो मोबाइल नंबर तो है नहीं, आप सभी के पास मोबाइल फोन्स हैं, आप जानते हैं मोबाइल नंबर तो ऐसे होगा नहीं। ये किसका उदाहरण है? आईपी एड्रेस का उदाहरण है। किसका उदाहरण है? आईपी एड्रेस का, ठीक है ना। आईपी के दो वर्जन्स आपको मिलते हैं, एक मिलता है IPv4 और दूसरा मिलता है IPv6, ठीक है ना। दोनों को याद रखिएगा। अब नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन libre office इंप्रेस की विशेषता नहीं है? Draw with a pen, printing transparency, printing of speaker notes along with slide या इनमें से कोई नहीं। बताइए क्या होगा इसका राइट आंसर? काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपका।
तो यहां पर इसका राइट आंसर हो जाएगा option C, printing of speaker notes along with slide image. Means slide छवियों के साथ स्पीकर नोट्स की छपाई करना यह libre office इंप्रेस की विशेषता नहीं है। अब नेक्स्ट, किसी कंप्यूटर के हार्डवेयर के पते को किस रूप में जाना जाता है? The hardware address of a computer is known as IP address, computer address, MAC address या एनआईसी एड्रेस। बताइए क्या होगा इसका राइट आंसर? तो यहां पर इसका राइट आंसर हो जाएगा option C, MAC address. MAC address को मैन्युफैक्चरिंग एड्रेस कहा जाता है। ट्रिपल सी एग्जाम में मैक एड्रेस का फुल फॉर्म भी पूछा जाता है, तो इसका फुल फॉर्म होता है मीडिया एक्सेस कंट्रोल। क्या होता है? Media access control. अब नेक्स्ट, एचटीटीपी किस प्रकार का प्रोटोकॉल है? बताइए, what type of protocol is HTTP? Stateful, stateless, both या फिर इनमें से कोई नहीं। तो यहां पर इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, स्टेटलेस प्रोटोकॉल है। ठीक है ना, एचटीटीपी आपका स्टेटलेस प्रोटोकॉल होता है। अब नेक्स्ट, आईएमएपी निम्नलिखित में से किसके द्वारा पेश किया गया था? Mark Crispin, John Postel, Kevin Systrom या इनमें से कोई नहीं। आईएमएपी है क्या? तो आईएमएपी ईमेल का एक प्रोटोकॉल है। फुल फॉर्म इसका होता है इंटरनेट मैसेज एक्सेस प्रोटोकॉल। ठीक है, एक क्वेश्चन ट्रिपल सी एग्जाम में यहीं से बन जाता है कि पीओपी थ्री का उत्तराधिकारी कौन सा प्रोटोकॉल है, तो आईएमएपी प्रोटोकॉल ही होता है। और यहां पर यह पूछा गया है कि आईएमएपी प्रोटोकॉल किसने लॉन्च किया या इसकी जो संकल्पना है किसने पेश की थी, तो मार्क क्रिस्पिन ने की थी। ऑप्शन फर्स्ट इज राइट। अब नेक्स्ट, संपूर्ण लैन नेटवर्क को संक्रमित करने के लिए कौन कुख्यात है? बताइए, निम्न में से ऐसा कौन है जो पूरे लैन नेटवर्क को संक्रमित कर देता है? ट्रोजन्स, वॉर्म्स, बैक्टीरिया या फिर इंसेक्ट। लैन क्या है आप सभी जानते हैं। ट्रिपल सी एग्जाम में लैन का फुल फॉर्म भी काफी पूछा जाता है। लैन का फुल फॉर्म होता है लोकल एरिया नेटवर्क। क्या होता है? Local area network. और यहां पर इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, वॉर्म्स। ठीक है ना, ये पूरे नेटवर्क को आपके संक्रमित करने का कार्य करता है। अब नेक्स्ट, मुद्रक। अब देखिए प्रिंटर को शुद्ध हिंदी में मुद्रक कहा जाता है, तो अगर आप इंग्लिश को नहीं पढ़ेंगे तो आपको दिक्कत हो जाएगी। यहां पर कहा गया है कि मुद्रक की गति मापने की इकाई सीपीएम, एलपीएम और पीपीएम होती है। अब आपको पता होना चाहिए कि सीपीएम का फुल फॉर्म क्या है, एलपीएम का फुल फॉर्म क्या है और पीपीएम का फुल फॉर्म क्या होता है। अभी मैं आपको बता रहा हूं, उससे पहले आप सभी लोग इसका आंसर बताइए। तो यहां पर इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन फर्स्ट ट्रू, बिल्कुल सही बात है। अब इसका फुल फॉर्म क्या होता है, तो सीपीएम का फुल फॉर्म होता है कैरेक्टर पर मिनट। क्या होता है? कैरेक्टर पर मिनट होता है। वैसे ही एलपीएम का फुल फॉर्म लाइन पर मिनट होता है और पीपीएम का फुल फॉर्म पेज पर मिनट होता है। अब ये क्या करता है, प्रिंटर की स्पीड मापता है। देखिए प्रिंटर कैसे मापेगा, एक बार में एक कैरेक्टर प्रिंट कर रहा है तो उसको सीपीएम है ना, और एक बार में एक लाइन एलपीएम और एक बार में एक पेज, तो पेज पर मिनट। तो ट्रिपल सी लक्ष्य क्लास की दूसरी क्लास में बस इतना ही क्वेश्चंस। आशा करता हूं कि आज की यह क्लास आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई हो तो लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए कि आज की यह क्लास आपको कैसी लगी। साथ ही साथ एग्जाम से पहले हमारी महामैराथन क्लास को देखना मत भूलिएगा और libre office की भी महामैराथन क्लास को देख लीजिए। जिन्होंने भी अभी तक ट्रिपल सी क्रैश कोर्स को ज्वाइन नहीं किया है तो आप उसको ज्वाइन कर लीजिए, क्योंकि आपको अभी फ्री में मिल रहा है, तो अवसर का लाभ उठाइए। Thanks for watching my video. फिर मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए बाय बाय।